गुड मॉर्निंग दोस्तों, आज हम Trigonometry चैप्टर को फिर से आगे बढ़ाते हुए आज मैं थीटा के वैल्यू को रखते हुए किस प्रकार से थीटा का वैल्यू जब चेंज होगा तो उसमें साइन थीटा का वैल्यू, कॉस थीटा का वैल्यू, टेन थीटा का वैल्यू बदलते जाएगा, आज हम लोग वही सीखेंगे। तो पहले वीडियो में हमने क्या सीखा था? पहले वीडियो में हमने Trigonometry के इतिहास के बारे में सीखा था। Trigonometry का मतलब क्या होता है वो आपको लिंक में दे दूंगा, चाहे आपको मैं वहाँ आई बटन में दे दूंगा, उसके बाद आप ज़रूर उसको देख लीजिएगा। उसके बाद आज हम जो सीखने वाले हैं वो हम सीखने वाले हैं जो Trigonometry का जो ये जो formula है, ये जो वैल्यू है, इस वैल्यू को हम यदि ना याद रख पाए या Exam के टाइम में भूल जाएं तो वो हम कैसे आसानी से उसको हम लोग रिकवर कर सकते हैं, वही आज हम सीखेंगे। तो Trigonometry का वैल्यू याद रखने के लिए सबसे पहले Trigonometry को वैल्यू याद रखने के लिए हम लोग को पहले एंगल बनाना होगा, right angle triangle. Right angle triangle बनाने के बाद जो है ये राइट एंगल ट्रायंगल में ये वैल्यू होता है आपका थीटा। तो थीटा का जो वैल्यू हो सकता है वो क्या हो सकता है, तो थीटा का वैल्यू जीरो डिग्री के लिए, या थीटा का वैल्यू थर्टी डिग्री के लिए, या थीटा का वैल्यू फोर्टी फाइव डिग्री के लिए, या थीटा का वैल्यू सिक्सटी डिग्री के लिए, या थीटा का वैल्यू नाइन्टी डिग्री के लिए। इन सारे वैल्यू के लिए हम जो है किस प्रकार से डिराइव करेंगे formula को या उसके वैल्यू को, वो आज हम सीखेंगे। तो यहाँ पर सबसे पहले जो है यहाँ पर देख रहे हैं लिखा हुआ है यहाँ थीटा, तो थीटा में कौन है, जीरो डिग्री है, thirty degree, forty five degree, sixty degree, ninety degree. तो हम यहाँ से जीरो से नाइन्टी डिग्री ही लिए हैं। उसके बाद यहाँ पर देख रहे हैं ये है थीटा। तो हमारे Trigonometry रेशियोज कितने होते हैं, Trigonometry रेशियो सिक्स होते हैं, जिसमें कौन होते हैं, साइन थीटा होता है, कॉस थीटा होता है, टेन थीटा होता है, कॉसेक थीटा, सेक थीटा और कॉट थीटा। यानी ये सब जो होते हैं वो क्या होते हैं, Trigonometry रेशियोज होते हैं। अब इस Trigonometry रेशियोज में साइन जीरो डिग्री के लिए क्या वैल्यू होगा, साइन थर्टी डिग्री के लिए क्या वैल्यू होगा, साइन फोर्टी फाइव का वैल्यू क्या होगा, साइन सिक्सटी का वैल्यू क्या होगा, साइन नाइन्टी का क्या वैल्यू होगा, वो आपको याद रखना पड़ेगा। यही एक वैल्यू आप याद रखिएगा और इसका एक शॉर्ट ट्रिक याद रखिएगा, एक आराम से याद करने वाला बात याद रखिएगा कि जब भी साइन थीटा का जब वैल्यू रहता है जीरो डिग्री से नाइन्टी की ओर जाएंगे तो वैल्यू बढ़ता है, यानी जीरो से नाइन्टी की ओर जाएंगे तो साइन के लिए साइन थीटा में जीरो डिग्री से नाइन्टी डिग्री की ओर जाएंगे तो वैल्यू आपका होगा जीरो से वन की ओर बढ़ेगा। लेकिन यही कॉस थीटा में जाएंगे, कॉस थीटा के लिए तो जीरो डिग्री के लिए वैल्यू क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा और वैल्यू घटते घटते जीरो तक आएगा। बस इसी दो कॉन्सेप्ट को आसानी से आप याद रखिएगा और आसानी से सारे वैल्यू को आप जो है हमेशा के लिए याद रख सकते हैं और Exam टाइम में भूल भी जाए गए तो आप आसानी से उसको डिराइव्ड कर सकते हैं। तो सबसे पहले जो Trigonometry रेशियोज के जीरो डिग्री से लेकर नाइन्टी डिग्री का वैल्यू हम लिख लेते हैं। तो यहाँ लिख लेते हैं, जैसे है यहाँ पर कॉस थीटा, सबसे पहले हम क्या लिख लेते हैं, कॉस थीटा। तो यहाँ लिख लेते हैं कॉस थीटा नहीं, साइन थीटा। सबसे पहले हम लिख लेते हैं साइन थीटा। तो sine zero degree, sine thirty degree, ठीक है, साइन आपका हो गया 45 डिग्री, ठीक है, साइन आपका हो गया साइन 45 डिग्री के बाद क्या हो जाएगा साइन 60 डिग्री, फिर उसके बाद साइन क्या हो जाएगा 90 डिग्री, साइन कितना हो जाएगा 90 डिग्री। ये आप लिख लीजिएगा। उसके बाद आप क्या करिएगा, यहाँ जो वैल्यू आप लिखिएगा उसके बाद वैल्यू आता है किसका, कॉस थीटा का, क्योंकि साइन थीटा के बाद क्या होता है कॉस थीटा। तो आप यहाँ लिख लीजिएगा कॉस थीटा, क्या लिख लीजिएगा कॉस थीटा। तो कॉस यहाँ पर क्या हो जाएगा जीरो डिग्री, कॉस क्या हो जाएगा थर्टी डिग्री, कॉस क्या हो जाएगा कॉस फोर्टी फाइव डिग्री, ठीक है, फिर क्या हो जाएगा कॉस आपका हो जाएगा सिक्सटी डिग्री, फिर कॉस क्या हो जाएगा कॉस नाइन्टी डिग्री। इस तरह से आप लिख लीजिएगा। सब लिखने के बाद ये जब हो जाएगा उसके बाद आप क्या करिएगा, उसके बाद आप ध्यान रखिएगा कि यहाँ पर हम क्या बोले हैं, साइन जीरो डिग्री का वैल्यू जो होगा जीरो डिग्री से नाइन्टी डिग्री की ओर जाएंगे तो वैल्यू क्या होगा जीरो से वन की ओर बढ़ेगा। लेकिन यही कॉस थीटा में क्या होगा, जीरो डिग्री से यदि नाइन्टी डिग्री की ओर जाएंगे तो value zero to one, one to zero जाएगा। तो यहाँ पर क्या कि जीरो डिग्री का वैल्यू साइन जीरो डिग्री का वैल्यू क्या होता है जीरो होता है, तो हम यहाँ जीरो लिख देंगे। साइन थर्टी का वैल्यू क्या होता है हाफ होता है, वन बाई टू, तो वन बाई टू लिखेंगे। साइन फोर्टी फाइव का वैल्यू क्या होता है वन बाई रूट टू होता है, तो आप रूट टू लिख लीजिएगा। फिर साइन सिक्सटी डिग्री का वैल्यू क्या होता है, साइन सिक्सटी डिग्री का वैल्यू होता है रूट थ्री बाई टू होता है, तो आप रूट थ्री बाई टू लिख लीजिएगा। उसके बाद साइन नाइन्टी का वैल्यू क्या होता है वन होता है, तो आप वन लिख लीजिएगा। बस आप याद रखिएगा जीरो से वन की ओर बढ़ता है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर देखेंगे cos zero degree to ninety degree, तो cos zero degree to ninety degree देख रहे हैं कि वन से जीरो की ओर बढ़ता है, तो सबसे पहले आप यहाँ रख लीजिए वन, ठीक है। उसके बाद आप क्या करिएगा, ये वैल्यू जो, जो साइन नाइन्टी डिग्री का वैल्यू जो होगा वो वैल्यू आ जाएगा यहाँ पर। साइन सिक्सटी डिग्री का वैल्यू जो रूट थ्री बाई टू रहेगा वो आपका कहाँ आ जाएगा यहाँ पर, ठीक है। और इसमें जो है जो साइन फोर्टी फाइव का वैल्यू है और कॉस फोर्टी फाइव का वैल्यू है दोनों ही बिल्कुल सेम होता है, तो वन बाई कितना हो जाएगा वन बाई आप लिख लीजिएगा रूट टू। उसके बाद साइन थर्टी डिग्री का जो वैल्यू होगा वो कॉस सिक्सटी का वैल्यू हो जाएगा, यहाँ हाफ है तो यहाँ पर हो जाएगा हाफ हो जाएगा। उसके बाद क्या है, यहाँ पर कॉस नाइन्टी डिग्री का वैल्यू है तो हम बोले थे जीरो डिग्री की ओर बढ़ेगा, तो आप यहाँ पर ये साइन जीरो डिग्री का जो वैल्यू होगा वही कॉस नाइन्टी का वैल्यू हो जाएगा जीरो डिग्री। अब ये जब हो जाएगा, ये जब आ जाएगा आपके पास, ये आने के बाद क्या करिएगा, इसका वैल्यू आप यहाँ रखिएगा, किसका वैल्यू टेन का, तो टेन आपका क्या हो जाएगा टेन का रखिएगा जीरो डिग्री, फिर टेन का क्या रखिएगा टेन का थर्टी डिग्री, फिर टेन का क्या रखिएगा टेन का फोर्टी फाइव डिग्री, टेन का क्या रखिएगा टेन का सिक्सटी डिग्री, फिर टेन का क्या रखिएगा नाइन्टी डिग्री, ठीक है। तो क्या देखें टेन जीरो डिग्री से लेकर टेन नाइन्टी डिग्री तक का हम वैल्यू क्या रख लिए यहाँ पर लिख लिए। लिखने के बाद करना क्या है, यहाँ पर देख रहे हैं साइन जीरो डिग्री का वैल्यू क्या है जीरो है, और कॉस जीरो डिग्री का वैल्यू क्या है वन है। तो आप क्या करिएगा साइन को कॉस से डिवाइड करिएगा तो आता है टेन। formula होता है एक, एक formula होता है आपके पास कि टेन का वैल्यू क्या होता है, तो टेन का वैल्यू आपका होता है sine by cos, sine theta by कॉस थीटा होता है वैल्यू, ठीक है, sine theta by cos theta होता है। तो साइन डिवाइडेड बाय कॉस करिएगा तो आपका आएगा टेन। तो यानी कि जीरो को वन से डिवाइड करेंगे तो क्या आएगा आपके पास, जीरो को वन से डिवाइड करेंगे तो आपके पास आएगा जीरो, ठीक है। अब वन बाई टू को थ्री बाई टू से डिवाइड करिएगा तो क्या आएगा, टू और टू कैंसिल हो जाएगा और वन बाई रूट थ्री आएगा। तो यहाँ पर आ जाएगा वन बाई रूट थ्री। तो क्या वन बाई रूट थ्री क्या आएगा, वन बाई रूट थ्री। तो यहाँ पर हम क्या बोले, यहाँ बोले कि इसको इससे डिवाइड करिएगा तो जीरो को वन से डिवाइड करिएगा तो जीरो आएगा और one by root two, one by two को डिवाइड करिएगा three root three by two से तो टू नीचे नीचे कैंसिल हो जाएगा और वन बाई रूट थ्री इसका आंसर हो जाएगा। इसके बाद आप साइन फोर्टी फाइव को कॉस फोर्टी फाइव से डिवाइड करेंगे तो रूट टू और रूट टू कैंसिल हो जाएगा और वन और वन का वन हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर देखेंगे टू और टू कैंसिल हो जाएगा, root three divided by one हो जाएगा तो आपका वैल्यू हो जाएगा रूट थ्री। उसके बाद यहाँ देखेंगे साइन नाइन्टी डिग्री है तो साइन नाइन्टी डिग्री का क्या वैल्यू होता है, साइन नाइन्टी डिग्री का वैल्यू होता है one by one by zero. तो वन बाई जीरो यानी कोई भी नंबर को यदि आप जीरो से डिवाइड करते हैं तो वैल्यू नॉट डिफाइंड होता है। तो यहाँ पर लिख दिएगा नॉट डिफाइंड, ठीक है ना, नॉट डिफाइंड लिख दीजिएगा, ठीक है। यहाँ लिखे भी है हम, देखिए यहाँ पर नॉट डिफाइंड, देखिए यहाँ पर यहाँ लिखे हैं नॉट डिफाइंड, टेन थीटा का वैल्यू क्या लिखे नॉट डिफाइंड, यहाँ देखें। उसके बाद देखे हैं कि यहाँ पर देखिए जरा कि यहाँ पर लिखा है साइन जीरो डिग्री। तो हम बोले थे एक बार कि साइन का साइन जो थीटा होता है उसका जस्ट अपोजिट होता है वन बाय कॉसेक थीटा। तो वन बाय कॉसेक थीटा इसका जस्ट अपोजिट होता है। कॉस थीटा का जस्ट अपोजिट क्या होता है, वन बाय सेक थीटा, ठीक है। और टेन थीटा का जस्ट अपोजिट क्या होता है, टेन थीटा का जस्ट अपोजिट होता है वन बाय कॉट थीटा। तो यानी कहने मतलब कॉट थीटा लिखेंगे तो क्या होगा, टेन थीटा का जो वैल्यू होगा वो उल्टा हो जाएगा। सेक थीटा का जो वैल्यू लिखेंगे वो क्या हो जाएगा, कॉस थीटा का वैल्यू जस्ट उल्टा हो जाएगा। कॉसेक थीटा का जब वैल्यू लिखेंगे जो साइन थीटा का वैल्यू होगा वो जस्ट उल्टा हो जाएगा। तो यहाँ पर यदि आप कॉसेक थीटा का वैल्यू लिखते हैं, लिखते हैं कॉसेक थीटा, तो वैल्यू क्या हो जाएगा, इसका जस्ट उल्टा। तो जीरो बाई वन है तो इसका वैल्यू उल्टा करेंगे तो क्या होगा, वन बाई जीरो हो जाएगा। तो वन बाई जीरो हो जाएगा, यानी जीरो बाई वन है तो वन बाई जीरो हो जाएगा, तो इसका वैल्यू हो जाएगा नॉट डिफाइंड। क्या हो जाएगा, नॉट डिफाइंड, यानी इन्फिनिटिव। उसके बाद यदि यहाँ पर लिखेंगे कॉसेक थीटा का कॉसेक, कॉसेक थर्टी डिग्री लिखते हैं तो थर्टी डिग्री का टू वन बाई टू है तो टू बाई वन हो जाएगा, यानी इसका वैल्यू हो जाएगा टू। उसके बाद साइन फोर्टी फाइव का कॉसेक लिखेंगे, कॉसेक, कॉसेक क्या लिखेगा, फोर्टी फाइव लिखेगा। कॉसेक फोर्टी फाइव डिग्री लिखेगा तो क्या हो, क्या हो जाएगा, रूट टू हो जाएगा। फिर यहाँ पर क्या साइन सिक्सटी डिग्री है तो इसका कॉसेक सिक्सटी डिग्री लिखिएगा तो क्या हो जाएगा, टू बाई रूट थ्री हो जाएगा, ठीक है। और इसके बाद कॉसेक यहाँ लिखिएगा, कॉसेक आपका नाइन्टी डिग्री लिखिएगा तो वैल्यू क्या हो जाएगा आपके पास, वन हो जाएगा। तो यानी इस प्रकार से क्या देखें, हम देख रहे हैं साइन जीरो डिग्री का वैल्यू होता है जीरो, तो कॉसेक जीरो डिग्री क्या होता है, नॉट डिफाइंड, यानी इन्फिनिटिव, यानी इसका जस्ट उल्टा करेंगे यानी रेसिप्रोकल करेंगे तो आपका क्या हो जाएगा, आपका इन्फिनिटिव आ जाएगा। साइन थर्टी का वैल्यू होता है वन बाई टू, तो कॉसेक थर्टी का वैल्यू क्या होता है, टू होता है, यानी वन बाई टू का तो टू बाई वन यानी कि टू हो जाएगा। साइन साइन फोर्टी फाइव का वैल्यू होता है वन बाई रूट टू, तो इसका जस्ट उल्टा करेंगे यानी रेसिप्रोकल करेंगे तो क्या होगा, रूट टू होगा। साइन सिक्सटी डिग्री का वैल्यू क्या होता है, रूट थ्री बाई टू होता है, इसका जस्ट रेसिप्रोकल करेंगे तो क्या होगा, टू बाई रूट थ्री होगा। साइन नाइन्टी डिग्री क्या वैल्यू होता है, वन होता है, तो इसका जस्ट रेसिप्रोकल करेंगे तो इसका वन का वन ही हो जाएगा। इसी प्रकार से यहाँ लिखेंगे sec theta, sec zero degree, फिर लिखेंगे सेक थर्टी डिग्री, फिर क्या लिखेंगे, सेक लिखिएगा सेक फोर्टी फाइव डिग्री, फिर क्या लिखिएगा सेक सिक्सटी डिग्री, फिर क्या लिखिएगा सेक नाइन्टी डिग्री, इस तरह से लिख लीजिएगा। तो अब इसमें भी क्या यूज़ करिए, इसमें भी रेसिप्रोकल ही यूज़ करिएगा। तो जीरो डिग्री का इसका रेसिप्रोकल क्या होगा, वन का रेसिप्रोकल क्या हो जाएगा, वन ही हो जाएगा। इसका रेसिप्रोकल क्या हो जाएगा, टू बाई रूट थ्री हो जाएगा। इसका रेसिप्रोकल करेंगे तो क्या हो जाएगा, रूट टू, इसका रेसिप्रोकल करेंगे तो क्या होगा, रूट टू हो जाएगा। उसके बाद इसका रेसिप्रोकल करेंगे तो क्या हो जाएगा, टू हो जाएगा। और इसका रेसिप्रोकल करेंगे तो नॉट डिफाइंड हो जाएगा, क्या हो जाएगा, नॉट डिफाइंड, यानी इन्फिनिटिव टर्म। उसके बाद उसके बाद देखेंगे कि यहाँ पर टेन थीटा, तो टेन थीटा हम बोले थे, टेन थीटा का जस्ट अपोजिट क्या होता है, वन बाई कॉट थीटा होता है। तो आप यहाँ लिखिए कॉट कॉट जीरो डिग्री, फिर यहाँ लिखिए कॉट थर्टी डिग्री, फिर यहाँ लिखिए कॉट फोर्टी फाइव डिग्री, फिर यहाँ लिखिए कॉट सिक्सटी सिक्सटी डिग्री, फिर यहाँ लिखिए कॉट नाइन्टी डिग्री। इस प्रकार से वैल्यू लिख लीजिए। सारा वैल्यू लिखने के बाद आप क्या करिएगा, अब आप क्या करिए, जीरो डिग्री का यहाँ पर ध्यान रखिएगा कि जीरो डिग्री का उल्टा, तो यहाँ जीरो डिग्री का यानी कि zero degree, zero degree sine tan zero degree क्या होता है, वन होता है। तो वन जीरो बाई वन करेंगे तो वन बाई जीरो हो जाएगा, यानी नॉट डिफाइंड होगा, यानी कि क्या हो जाएगा, नॉट डिफाइंड होगा। या इस ऐसे कर सकते हैं कि ये वन को जीरो से डिवाइड करिएगा, पहले जीरो से वन को डिवाइड करें तो वन को जीरो से डिवाइड करेंगे तो क्या होगा, नॉट डिफाइंड, तो यहाँ पर हो जाएगा नॉट डिफाइंड, ठीक। अब यहाँ पर रूट थ्री बाई वन है तो इसका वैल्यू हो जाएगा रूट थ्री हो जाएगा, इसका वैल्यू वन है तो इसका वन ही रह जाएगा, इसका वैल्यू रूट थ्री है तो वन बाई रूट थ्री हो जाएगा। और इसका नॉट डिफाइन है तो इसका वैल्यू जीरो हो जाएगा। यानी क्यों ऐसा, क्यों जीरो डिग्री ऐसे कैसे आया, तो यहाँ पर है नॉट डिफाइन का मतलब क्या होता है, वन बाय जीरो ऐसा होता है। नॉट डिफाइन का मतलब वन बाय जीरो होता है, तो इसका रेसिप्रोकल करेंगे तो जीरो बाई वन होगा, तो यानी जीरो बाई वन का मतलब क्या हो गया, जीरो। तो इस प्रकार से आप सारा वैल्यू आसानी से निकाल सकते हैं और उस वैल्यू को आप आसानी से याद करके आप यदि भूल जाते हैं एग्जाम के टाइम में तो इस प्रकार से आसानी से निकाल करके और उसका प्रयोग कर सकते हैं।